फोटल इंटर्णल रिफेक्षिन के वारे में क्या होता है ऊक्रिफ्रेक्षिन कैसे सको डील करते बहुत सिंफल से अबाइव बहुत ज्यादा इंपोर्टन टॉपिक अब स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक बादे उद्मिंट बेसिक बोले तो जैसे कि देखना मैं क्いा जालना चाल रहा हूं कि यारर किया दो मीटियम मेरा एक है अन एक हैने एसा में चल रोग कि ये इनर मीडियम जो है लिएन टु मीडियम से बड़ा है अलब टरेटिम इंडेक्स कैसी हम इसकाLU एंटू का अंटू करिफ jorn चोंड़ यॉर्लाय कहा है यानी कि एन वन मिणा न्सब्र, जो आप जैसे संवाइब जी यार रहे और रही है कि जब बन mercy I सब्सक्राइब करें तो elections जब हो में यार मिडियम से तरफ ंसिदेंट इस इसी हैं दोती है चाहे मैं कितना भी आई की वेलव को बढ़ा लू आई की वेलु अट पर नहीं बढ़ेगी Al зан से डेंसर ना करके डेंसर से रेयर करूं तो क्या होगा समझना चीजों को अगर लाइट रही डेंसर से रेयर में इंसिडेंट होगी इस एंगिल को बोल दो आई तो क्या होगा अब जब भी लाइट रेंसर से रेयर में इंसिडेंट होती है इट बेंट अवे फ्रॉम नॉर्म यानि कि इसको जाना था ऐसे गई ऐसे अभी भी कोई टेंशन नहीं है सब कोई बढ़ी है मालो मैंने incident angle को थोड़ा बढ़ा दिया जैसे incident angle बढ़ाया पहले angle of reflection आड़मन ये था अब incident angle के थोड़ा बढ़ने से angle of reflection भी थोड़ा बढ़ गया मैंने का यार एक काम करो और बढ़ाओ तुमने थोड़ा सा और बढ़ा दिया एक ऐसा वक्त आया जब ये surface से बिलकुल touch होता हुआ ऐसा निकल गया अब तुमने क्या किया तुमने बोला यार मैं थोड़ा सा और बढ़ाओंगा जब तो मने थोड़ा सो और बढ़ाया लाइट रे बाहर जाने के अलावा अंदर ही इंसिडेंट हो गई यानि कि वो एंगल वो एंगल जिस एंगल पे लाइट रे 90 डिगरी पे रिफ्रेक्ट हो रही है अगर मेरा एंगल क्रिटिकल एंगल से जादा हुआ तो लाइट रे बाहर जाने के जगह अंदर आने लगती है इसी फेनोमेना का नाम है टोटल इंटर्नल रिफ्रेक्शन इसी फेनोमेना के लिफ्रेक्शन में लाइट रे को बाहर जाना चाहिए था बाई, medium अलग-अलग है, mirror थोड़ी है, बड़ ऐसा behave कर रहा है जासा कि mirror है, तूँ अगर मेरा angle theta c, जिस को बोते critical angle, अगर मेरा incident angle, eye मेरा theta c से बड़ा हो गया, eye बड़ा हो गया theta c से, तो light ray बाहर जाने के लिए नहीं, अंदर में लाइट ए आ गई, light ray नहीं गई, light ray 按्र में आ गई, यानि कि यहांपे totally internal reflection अच्छन. reflection नहीं होड़ा है, reflection होड़ा है, बतब light ray ऐसा behave करें, जिसे कि यह mirror हो, इसी phenomenon का नाम है total internal reflection, अब इस phenomenon का this importance कियो है, कि कई जगह हम लोग का 2 medium होता है, हम हमेशा rare से dancer के तरफ नहीं आते, कई बाड़ ऐसा होगा कि हम डेंसर से तरफ जायेंगे और जब भी हम डेंसर से तरफ जा रहे हैं तो दिमाग में एक बात जोड़ सोचना कि जब सु नीट क्रिटाइब απο से बड़ा हो जाए दो आप दो अब है कि वो एंगल मुझे बताना है जिस से बड़े पे यह लाइट बिलकुल नौर्मली आए और इस एंगल से बड़े पर वो अंदर आ जाए यानि कि I am talking about this critical angle theta c जिस पर light ray जिससे अगर तुमारा angle of incident बड़ा हुआ तो वो light ray बाहर न जाके अंदर में ही रह जाएगी यानि कि I am talking about theta c कैसे निकाले theta c बहुत simple mathematics से theta c निकाले का apply the snell's law snell law क्या बोलेगा कि by n2 sin i i बोले तो theta c बड़ावर n1 sin r sin r कितना है normal के साथ angle 90 degree यानि कि sin theta c बड़ावर n1 divided by n2 यानि कि यह हो गया मेरा theta c critical angle की value अगर तुम्हारा incident angle theta c से बड़ा हुआ तो light ray अंदर रह जाएगी अगर मानलो तुमने ऐसा incident करवाया तो light ray अंदर आ जाएगी और अगर तुमने angle ऐसा करवाया तो light ray बाहर चलियाएगी यह difference होता है जब भी light ray dancer medium से rare medium के तरफ जा रही होती है तो total internal reflection का concept यहाँ पर आ सकता है अब यह तो आगे TIR की बात अपन TIR को इतना importance क्यों देते हैं पहले इसकी बात समझते हैं TIR को इतना importance लिए आता है क्योंकि अपने को कुछ बातों का ध्यान रखना है क्या क्या बातों का ध्यान रखना है समय चीजों कुछ बातों का क्या ध्यान रखना है कि समझत छीजोंकि अब जैसे मैं तुम्हें क्या बोल रहा हूं याद आपन बात कर टे एंगल औफ डेविएशन कीज़शन का पता है कि जितना एंगल पर लाइट रे को जाना चाहिए था उतने एंगल पे नजाके वह प हुआ यह उपधर को जाना था ऐसे लाइट त्य गया ऐसें गितना एंगल भीव ड़ीग है यह पूरा आई हो जाएगा फो एंगम 117 थॐ irritated सवाल मैं ऐसा ले गां हु लाइट रहे इंसे टोड़ू है अब इसमें दो possibility है एक possibility क्या है एक possibility यह नहाइड नहीं जो है वो कहां से जाया तो वाई बाहर चला जाए और ऐक possibility अन्दर में नाओं इन लेस है थीटा सी चोटा है अगर जाना तो यह अगर यह बाहर गया यह एंगल है मेरा टोटल आर जाना था लाइट्रे को ऐसे गया लाइट्रे ऐसे कितना हुआ डेलटा की वैलू सिंपल सी बात है R-I R बड़ा है I छोटा है जाना था इसको ऐसे गया ऐसे इसको पीछे produce कर दो तुम्हें दिख जाएगा यह angle R तो यह पुरा angle R तो यह हो गया मैं delta delta is equal to R-I बट अगर case ऐसा बने कि मैं condition दे दू कि I मेरा बड़ा है ठीटा सी से तो क्या होगा तो जितने पर यह incident हुआ light internally reflect कर जाएगा उतने ही angle पर यह आई पर गया और यह आई पर वापस आ गया अब इस case में आप मैं पूछो delta कितना है जाना था ऐसे गया है यह है मेरा angle of deviation delta यह total angle 180 degree है यह 2i है तो deviation delta will be pi minus 2i है ऐसा बिएफ करेगा जैसे कि reflect थोड़ा है मीरर के case में यह होता है deviation तो यह फ़र्क पड़ता है जब angle तो अपने को जब भी deviation की बात करे बाई rare से denser में लफ़ा नहीं है लफ़ा कब है जब lighter denser से rare में जाड़ेगा तो दो condition है या तो यह भी हो सब deviation यह भी हो सकता है तो अब हो गई चिंता की बात चिंता की बात कैसे हो गई तो अब हम क्या करें कैसे पता करें पता करने के लिए अपने को थीटा सी निकालना पड़ेगा यह पता करने के लिए कि कब क्या deviation होगी जैसे कि कुछ इग्जाम्पी तोर पे मैं कुछ एक्जाम्पल ले रहा हूँ त्में समझ में आए गा कैसे करना है अब जैसे कि मान के चलो एंडली आमैशन की बात अपन कर दें मान के चलो कि पहला इसा ले रहा हूं पूर सिंपल सप्ट लेया कुछ ऐसा हुआ एक दो सर्फेस बना दिया मैं भूल जाओ किया प्रिस्म है दो सर्फेस में बना दिया गर मैंने बुझा यार दो सर्फेसट है आंगे में बोल दिया आउर यार है 45 डिकर राइट यवे 45 डिकर आगा यह भी का मतांड है। नहीं है यह भापका माल रहा हुआ यह अब लाइट्र देंसर से रमींट्री यह अब लाइट तर्बी झाएगी तो दो कंडिशनमें या तो लाइट रही या लाइट या भार याण रही कि लाइट रही यह बार दो फ़ता करने के लिए हम दो यह 45 डिभी तो यह भी 45 सूल गिंगल ड необходимо कि अगर यह एंगल औफ इंसिडेंट 45 डिगडी है मतलब थीटा-C पे इंसिडेंट हुआ है अगर थीटा-C पे इंसिडेंट हुआ तो जाएगा कैसे बिलकुल ऐसे ग्रेजिंग सर्फेस हुए 90 पे चला जाएगा अब इसी सवाल में मालो इसी सवाल मैंने यही सवाल ऐसा त में देता मैं बोलता यार यह एंगल है 30 डिगड़ी यह 90 डिगड़ी का इंसिडेंट हुआ है नॉर्मली तुमने इसको आगे के तरफ प्रोड्यूस किया यही एन बडाबर रूट्टु यह पोईला फड़े की बात नहीं है मैंने बोला यार यहां से नॉमल ड्रॉट कोड़ 45 इंसिडेंट 30 है 45 से छोटा है बाहर जाएगी के अंदर जाएगी ओव्यस सी बात है लाइट रे बाहर निकलेगी बाहर निकलेगी कितने एंगल पे मैंने बोला यार निकली आर एंगल पे निकालो और कितना होगा रूट्टू साइन थर्टी बड़ाबर वन साइन आर आ गया वन बाई रूट्टू बढ़ाबर साइन आर आर की वैलू आ गई 45 दिगरी यह पहला किसे ही दूसरा किस था मैंने तुम्हें पूछा एंगल ऑफ डेविएशन डेल्टा बताओ आए बड़ाबर आरफ जीरो है सिंपली इंट्री मारा यहां भी आई भी 0 है तो आरभी कितना 0 यहां पे तो कोई डेविशन हुआ ही डेविशन का हुआ यहा पर जाना था उसको ऐसे गया ऐसे कितना एंगल टर्डड लिया 45 डिडड लिया एंगल लिया 45 डिडडड लिया यह डेवियेशन कितना जाना था 30 डिगरी पे ऐसे 45 डिगरी पे गया तो डेवियेशन विल बी 45 माइनस 30 जाना था ऐसे गया ऐसे यानि कि डेवियेशन विल बी 15 डिगरी क्लॉप पर अब बढ़ी है ना कोई दिकत नहीं प्रॉबलम कब आएगी मान लो इसी सवाल में इसी दिया कि यह एंगल है 60 डिगरी अब बताओ अगर यह एंगल 60 डिगरी है तुमने नॉर्मली इंसिडेंट करवाया ऐसे तो ओव्यसी वात है यह एंगल हो गया 30 डिगरी यह एंगल कितना हो गए यह हो गया 60 यानि कि I is 60 डिगरी है थीटा सी 45 डिगरी बार जाए कि अंदर दिगरी रहेगा और के तनी पर इट होगा अच्छा यह 60 व मैं एंगल कितना में 30 यह यह तुम्हारा आरा है कि 60 डिगरी यह तुम्हारा आरा है सिक्षें देखना सवाल अभी खत्म नहीं कै Zusammen के यह बहुत जाओग्डिक है यह आंगल है सिक्ट अगल है और यह एंगल हो ग यह angle जो होगा 30 plus 30 60 यानि के यह angle हो गया 120 डिग्री फिर से फिर से वो डेंसर से रेयर में जाने वाला है फिर से सोचो normal बना उधो तुमने normal बनाया यह 90 यह 120 डिग्री यह बचा हुआ एंगल हो गया 30 डिग्री अब 30 पे इंसिदेंट हुआ है थीटा सी 45 डिग्री अब तो ये बाहरी जाएगा यानि कि देखो जब भी रेर से देंसर में आया कोई टेंशन नहीं था देंसर से रेर में जा रहा है तो मैंने थीटा सी चेक किया 60 थीटा सी से बड़ा है अंदरी र है एक यह 30 होगा आगर यह 30 हुआ फिर यह एंगल कितना होगा यह एंगल निकाले के फिर से तुम लगा होगे इसने ल्गावे रूट 2 साइन 30 अब बढावर 1 साइन आड़ जो इसको यानि कि 1 वाइट 2 यानि कि 1 वाइट 2 पील यानिकि साइन आर की वैलवा आगई 45 डिग उसमें के लिए प्रॉब्म लोचा हो गया, 60 पे था, 60 पे रिफ्लेक्ट हुआ, यानि कि यहाँ रिफ्लेक्शन लगेगा, डेल्टा इस इकोज टू पाई माइनस टू आई, यानि कि डेल्टा वन, 180 माइनस टू इंटू 60, कैसे, क्लॉक्वाइस, अब देखो, यह डेल्टा वन हुआ, पहले वाले सलफिस से, कैसे, जाना था ऐसे, गया ऐसे, डेल्टा टू इस इकोल्स टू, 45 माइनस 30, जाना था ऐसे, गया ऐसे, एंटी चलॉक्वाइस, तो डेल्टा निट इस इकोल्स टू, यह कितना आया, 120 180-120 यानि कि 60 60 clockwise 15 anti-clockwise 16-15 ये डिल्टा नेटा या या यानि कि इसलिए अपन TIR की बात करते हैं TIR की अपन इसलिए बात करते हैं TIR क्या होता है जब भी lighter dancer से rare में जा रही हो तो एक बार TIR की वर्ण में सोचू कि बाई TIR होगा तो क्या हो सकता है झाल मैंने ये कुछ एक्जाम्पल यह प्रिजम का इक्जाम्पल यह सारा इक्जाम्पल कर यह निकाल दिया लाइट चली गई तो तो आई माइनस आड़ कर दिया डेवेशन दों निकाल यह क्लॉक वाइस था यह एंटी क्लॉक वाइस था माइनस कर दिया एंगिल ओफ डेवेशन का एंगिल ओफ इंसिडेंट के साथ ग्राफ दिखेंगे और फिर बहुत बाते हमें सुनने आएगी मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए भाइ ठेक के लिए